हेलो दोस्तों, STOCK MARKET STV के एक नए वीडियो में आप सभी का स्वागत है। Swing Trade Opportunity के इस वीडियो में आज हम पांच स्टॉक्स के बारे में बात करने वाले हैं और जानने वाले हैं कि उनमें कैसा मौका बन रहा है। दोस्तों, आपसे मेरा सिर्फ इतना अनुरोध है कि आप इस वीडियो को पूरा देखें और अंत तक देखें।
इससे पहले कि हम आगे बढ़े, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को प्रेस करें ताकि आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। इसके साथ ही अगर आपको यह वीडियो पसंद है और यह जानकारी पूर्ण लगता है तो इस वीडियो को लाइक, कमेंट और शेयर करें।
तो आज का हमारा पहला स्टॉक Grasim Industries लिमिटेड है। ये एक लाख सैंतालीस हजार सैंतीस करोड़ की मार्केट कैप वाली एक लार्ज कैप कंपनी है। ये स्टॉक गुरुवार 28 मार्च 2024 को दो हजार दो सौ सत्तासी रुपए और 30 पैसे पर बंद हुआ है और तकनीकी तौर पर ये स्टॉक स्ट्रांग होता हुआ भी नजर आ रहा है। स्टॉक का बावन वीक हाई दो हजार तीन सौ नौ रुपए और 20 पैसे है और बावन वीक लो एक हजार छह सौ सात रुपए और 80 पैसे है। स्टॉक ने हाल के दिनों में दो हजार एक सौ इकतीस रुपए के आसपास support लेने के बाद अब अप मूव के इंडिकेशन दिखाना शुरू किया है। अब जो इसका टारगेट निकल के सामने आ रहा है वो है इसका पहला resistence दो हजार तीन सौ आठ रुपए और बीस पैसे, इसका दूसरा resistence दो हजार तीन सौ अड़तालीस रुपए और दस पैसे और इसका तीसरा resistence दो हजार तीन सौ नवासी रुपए और सत्तर पैसे। अगर यह स्टॉक अपना अप मूव कंटिन्यू रख पाता है तो आने वाले समय में यह स्टॉक इन levels को भी टच करते हुए या इन levels से भी ऊपर जाते हुए नजर आ सकता है। और अगर ये स्टॉक इस लेवल से नीचे की तरफ जाता है तो इसका पहला support होगा दो हजार एक सौ छियानवे रुपए और पचहत्तर पैसे, इसका दूसरा support होगा दो हजार एक सौ चौबीस रुपए और नब्बे पैसे और इसका तीसरा support होगा दो हजार पचास रुपए और अस्सी पैसे। इस स्टॉक में एक या दो परसेंट या फिर फर्स्ट support पे स्टॉप लॉस रख के लास्ट क्लोजिंग प्राइस से थोड़ा ऊपर नीचे या तो फिर अपने एनालिसिस के हिसाब से एंट्री बनाया जा सकता है। तो आज का हमारा दूसरा stock Latent View Analytics Limited है। ये नौ हजार पाँच सौ चौदह करोड़ की मार्केट कैप वाली एक स्मॉल कैप कंपनी है। ये स्टॉक गुरुवार 28 मार्च 2024 को पाँच सौ सात रुपए और पचहत्तर पैसे पर बंद हुआ है और तकनीकी तौर पर ये स्टॉक स्ट्रांग होता हुआ भी नजर आ रहा है। स्टॉक का बावन वीक हाई पाँच सौ चवालीस रुपए और अस्सी पैसे है और बावन वीक लो तीन सौ बीस रुपए और पाँच पैसे है। स्टॉक ने हाल के दिनों में चार सौ बावन रुपए के आसपास support लेने के बाद अब अप मूव के इंडिकेशन दिखाना शुरू किया है। अब जो इसका टारगेट निकल के सामने आ रहा है वो है इसका पहला resistence पाँच सौ बीस रुपए और पच्चीस पैसे, इसका दूसरा resistence पाँच सौ अड़तीस रुपए और पैंतालीस पैसे और इसका तीसरा resistence पाँच सौ सत्तावन रुपए और पैंतीस पैसे।
अगर यह स्टॉक अपना अप मूव कंटिन्यू रख पाता है तो आने वाले समय में यह स्टॉक इन levels को भी टच करते हुए या इन levels से भी ऊपर जाते हुए नजर आ सकता है। और अगर ये स्टॉक इस लेवल से नीचे की तरफ जाता है तो इसका पहला support होगा पाँच सौ रुपए और सत्तर पैसे, इसका दूसरा support होगा चार सौ इक्यासी रुपए और अस्सी पैसे और इसका तीसरा support होगा चार सौ इकसठ रुपए और साठ पैसे। इस स्टॉक में एक या दो परसेंट या फिर फर्स्ट support पे स्टॉप लॉस रख के लास्ट क्लोजिंग प्राइस से थोड़ा ऊपर नीचे या तो फिर अपने एनालिसिस के हिसाब से एंट्री बनाया जा सकता है। तो आज का हमारा तीसरा स्टॉक Aegis Logistics लिमिटेड है। ये तेरह हजार आठ सौ बावन करोड़ की मार्केट कैप वाली एक स्मॉल कैप कंपनी है। ये स्टॉक गुरुवार 28 मार्च 2024 को चार सौ छियालीस रुपए और पैंसठ पैसे पर बंद हुआ है और तकनीकी तौर पर ये स्टॉक स्ट्रॉन्ग होता हुआ भी नजर आ रहा है। स्टॉक का बावन वीक हाई चार सौ इकहत्तर रुपए और नब्बे पैसे है और बावन वीक लो दो सौ अस्सी रुपए है। स्टॉक ने हाल के दिनों में तीन सौ पचासी रुपए के आसपास support लेने के बाद अब अप मूव के इंडिकेशन दिखाना शुरू किया है। अब जो इसका टारगेट निकल के सामने आ रहा है वो है इसका पहला resistence चार सौ छप्पन रुपए और पच्चीस पैसे, इसका दूसरा resistence चार सौ बहत्तर रुपए और चालीस पैसे और इसका तीसरा resistence चार सौ इक्यानवे रुपए और पंद्रह पैसे। अगर यह स्टॉक अपना अप मूव कंटिन्यू रख पाता है तो आने वाले समय में यह स्टॉक इन levels को भी टच करते हुए या इन levels से भी ऊपर जाते हुए नजर आ सकता है। और अगर ये स्टॉक इस लेवल से नीचे की तरफ जाता है तो इसका पहला support होगा चार सौ पंद्रह रुपए और पैंतीस पैसे, इसका दूसरा support होगा तीन सौ अट्ठासी रुपए और पचानवे पैसे और इसका तीसरा support होगा तीन सौ साठ रुपए और पचासी पैसे। इस स्टॉक में एक या दो परसेंट या फिर फर्स्ट support पे स्टॉप लॉस रख के लास्ट क्लोजिंग प्राइस से थोड़ा ऊपर नीचे या तो फिर अपने एनालिसिस के हिसाब से एंट्री बनाया जा सकता है। तो आज का हमारा चौथा स्टॉक VIP Industries लिमिटेड है। ये छह हजार छह सौ सात करोड़ की मार्केट कैप वाली एक स्मॉल कैप कंपनी है। ये स्टॉक गुरुवार 28 मार्च 2024 को पाँच सौ पच्चीस रुपए और 50 पैसे पर बंद हुआ है और तकनीकी तौर पर ये स्टॉक स्ट्रॉन्ग होता हुआ भी नजर आ रहा है। स्टॉक का बावन वीक हाई सात सौ बाईस रुपए और पचासी पैसे है और बावन वीक लो चार सौ उनचास रुपए और पाँच पैसे है। स्टॉक ने हाल के दिनों में चार सौ इक्यावन रुपए के आसपास support लेने के बाद अब अप मूव के इंडिकेशन दिखाना शुरू किया है। अब जो इसका टारगेट निकल के सामने आ रहा है वो है इसका पहला resistence पाँच सौ इकतालीस रुपए और तीस पैसे, इसका दूसरा resistence पाँच सौ पचहत्तर रुपए और पैंतीस पैसे और इसका तीसरा resistence छह सौ बारह रुपए और पचहत्तर पैसे। अगर यह स्टॉक अपना अप मूव कंटिन्यू रख पाता है तो आने वाले समय में यह स्टॉक इन levels को भी टच करते हुए या इन levels से भी ऊपर जाते हुए नजर आ सकता है।
और अगर ये स्टॉक इस लेवल से नीचे की तरफ जाता है तो इसका पहला support होगा चार सौ अस्सी रुपए और पचपन पैसे, इसका दूसरा support होगा चार सौ इक्यावन रुपए और चालीस पैसे और इसका तीसरा support होगा चार सौ तेईस रुपए और पैंतालीस पैसे। इस स्टॉक में एक या दो परसेंट या फिर फर्स्ट support पे स्टॉप लॉस रख के लास्ट क्लोजिंग प्राइस से थोड़ा ऊपर नीचे या तो फिर अपने एनालिसिस के हिसाब से एंट्री बनाया जा सकता है। तो आज का हमारा पांचवां स्टॉक Dilip Buildcon लिमिटेड है। ये 6,217 करोड़ की मार्केट कैप वाली एक स्मॉल कैप कंपनी है। ये स्टॉक गुरुवार 28 मार्च 2024 को चार सौ छप्पन रुपए और 90 पैसे पर बंद हुआ है और तकनीकी तौर पर ये स्टॉक स्ट्रॉन्ग होता हुआ भी नजर आ रहा है। स्टॉक का बावन वीक हाई पाँच सौ चार रुपए और पचास पैसे है और बावन वीक लो एक सौ उनसठ रुपए और पचपन पैसे है। स्टॉक ने हाल के दिनों में तीन सौ नवासी रुपए के आसपास support लेने के बाद अब अप मूव के इंडिकेशन दिखाना शुरू किया है। अब जो इसका टारगेट निकल के सामने आ रहा है वो है इसका पहला resistence चार सौ तिरसठ रुपए और पैंतालीस पैसे, इसका दूसरा resistence चार सौ चौरासी रुपए और पचहत्तर पैसे और इसका तीसरा resistence पाँच सौ पाँच रुपए और दस पैसे। अगर यह स्टॉक अपना अप मूव कंटिन्यू रख पाता है तो आने वाले समय में यह स्टॉक इन levels को भी टच करते हुए या इन levels से भी ऊपर जाते हुए नजर आ सकता है। और अगर ये स्टॉक इस लेवल से नीचे की तरफ जाता है तो इसका पहला support होगा चार सौ सत्ताईस रुपए और नब्बे पैसे, इसका दूसरा support होगा तीन सौ छियानवे रुपए और साठ पैसे और इसका तीसरा support होगा तीन सौ छियासठ रुपए और पचासी पैसे। इस स्टॉक में एक या दो परसेंट या फिर फर्स्ट support पे स्टॉप लॉस रख के लास्ट क्लोजिंग प्राइस से थोड़ा ऊपर नीचे या तो फिर अपने एनालिसिस के हिसाब से एंट्री बनाया जा सकता है। दोस्तों, यह वीडियो केवल और केवल एजुकेशनल पर्पस के लिए है, इनमें कोई बाई, सेल या होल्ड की सलाह नहीं है। आपको व्यापार करने से पहले अपने वित्तीय सलाहकार से परामर्श करने की सलाह दी जाती है। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों, हम मिलेंगे हमारे अगले वीडियो में, तब तक के लिए अलविदा।